अगर सिर्फ सफाई कर सकते हैं तो सफाई करेंगे, क्योंकि मैंने डिलीवरी वार्ड के बाहर लोगों को पेशाब करते हुए देखा था। डिलीवरी वार्ड के बाहर जो ये था खिड़की के बाहर सदियों का कचरा पड़ा था, कुत्ते बिल्ली घूमते रहते थे लेबर रूम में। तो मैंने सोचा चलो अगर सिर्फ सफाई कर सकते हैं तो वहाँ से शुरू करेंगे। तो थोड़ी एनर्जी आई <laughs> बॉडी में और काम शुरू किया। मैं MBBS में जब घुसी थी तो यही सोच के घुसी थी कि कुछ अच्छा काम करेंगे। मुझे लोगों का ध्यान रखना बहुत अच्छा लगता था। तो उस समय जो कॉन्सेप्ट्स मेरे मन में बैठ गए, वो पहला कॉन्सेप्ट ये था कि work where you are really required, जहाँ आपकी रियली ज़रूरत है वहाँ काम करो। तो 2014 में मुझे कहा गया कि चंपारण जाना है, तो मैं जिन NGOs के थ्रू गई वो थे केयर इंडिया और doctors for you. So Champaran का तो सिर्फ नाम सुना था हिस्ट्री टेक्स्ट बुक में नील सत्याग्रह के नाम से। तो मैं वहाँ जब गई तो मुझे पता तो था थिंग्स are very bad, लेकिन मैं इमेजिन भी नहीं कर सकती थी जो मैंने पहले दिन देखा। मैं वहाँ पे सुबह 11 बजे पहुँची और डिलीवरी वार्ड के अंदर एक डिलीवरी हो रही थी जिसमें एक औरत एक माँ की डिलीवरी कर रही थी हाथों के साथ, जिन पे ग्लव्स नहीं पहने थे। डिलीवरी के बाद जो बच्चा निकला उसको साफ़ करने के लिए उसने एक पेटीकोट को आधा फाड़ के उसको साफ़ किया, माँ की साड़ी फाड़ी दूसरी बार साफ़ करने के लिए। और तो और जो टाके लगाने थे नीचे, वो टाके उसने सिंपल सुई धागा जिससे हम अपना बटन सीते हैं उससे लगाया। और बाद में मुझे पता चला कि वो डॉक्टर नहीं थी, वो कोई नर्स नहीं थी, वो वहाँ की एक आया थी, एक स्वीपर थी। और मैं शॉक में चली गई कि ये सुबह 11 बजे का टाइम है। उसके बाद मैंने पूरे दिन वेट किया वहाँ पे, मुझे कोई भी डॉक्टर नहीं मिला पूरे मैटरनिटी वार्ड में। तो मैंने सिस्टर्स से बात करना शुरू किया, तब उन्होंने मुझे बताया कि मैडम यहाँ पे तो डॉक्टर्स ऐसे नहीं आते हैं, सिर्फ अगर कोई इमरजेंसी हो या सिजेरियन हो तो ही वो आएंगे। हॉस्पिटल के बाहर 1 किलोमीटर की लाइन थी प्राइवेट हॉस्पिटल्स की। पहले मैं सोचती थी क्या यहाँ पे डॉक्टर्स नहीं है, ऐसा मैं सुन के आई थी, लेकिन यहाँ तो सारे MD हैं, स्पेशलिस्ट हैं, लेकिन हॉस्पिटल में कोई नहीं है, बाहर सारे काम कर रहे हैं प्राइवेट हॉस्पिटल्स में। तो हमने कुछ स्ट्रैटेजीज़ बनाई कि ट्रेनिंग करने से पहले पहली चीज़ तो उनको ट्रेन करेंगे जो हैं, हम वेट नहीं करेंगे डॉक्टर्स की। अगर वहाँ स्वीपर है, अगर वहाँ नर्स है, जो है उसको ट्रेन करेंगे। लेकिन ट्रेनिंग करने से पहले कुछ चीज़ें करनी होंगी। इनके जो एटीट्यूड्स बन गए हैं 20-20 30-30 साल इसी सिस्टम में काम करते हुए, उन एटीट्यूड्स पे कुछ काम करना होगा। तो हमने सोचा क्या कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ हमने सोची ये तो गांधी जी की जगह है, तो गांधी जी को जगाते हैं। तो सबने बोला क्यों नहीं। तो हम वहाँ पे जीन्स चढ़ाई, हाथ में ग्लव्स पहने, थोड़ा डिटर्जेंट लिया और ऑपरेशन थिएटर को घिस घिस के 4 से 5 घंटे हमने झाड़ू लगा के पूरा चमका दिया। उस ऑपरेशन थिएटर में पता नहीं कब कब से सफाई नहीं हो रही थी और लोग ये कपड़े पहन के ऑपरेशन करते थे। तो वो जब सफाई हुई ना, तब उसके बाद अगले दिन मैंने ऑपरेशन थिएटर के एक असिस्टेंट को देखा, वो ऐसे एक जंग लगी हुई ऑपरेशन थिएटर टेबल को पेंटिंग कर रहा था वाइट पेंट से। तो मैंने बोला आप क्या कर रहे हैं? धन्नो जी हैं उनका नाम। तो उन्होंने कहा मैडम आप जब बॉम्बे से आ सकती हैं हमारे साथ झाड़ू मारने के लिए, तो इतना तो हम कर सकते हैं अपने हॉस्पिटल के लिए। वो पहली बार है किसी ने कहा था मेरा हॉस्पिटल, नहीं तो अभी तक सब उंगलियां दिखा रहे थे हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर या डॉक्टर्स के ऊपर। पहली बार किसी ने कुछ खुद किया था और वहाँ से हमारी जर्नी शुरू हुई। एक साल के अंदर अंदर काया पलट हो गई और लोगों को लगा ये क्या हो गया। तो पहली बार लोगों को लगा शायद कुछ गड़बड़ हुई है, लेकिन दोबारा उनको 2000, अगर मैं गलत नहीं मान रही हूँ तो 2016 और 18 दो बार उनको कायाकल्प अवार्ड मिला है। और वो जो कहानी है वहाँ के सब जगह पे एक हिस्ट्री बन गई है। लोगों ने कहा कि 100 साल बाद दोबारा एक सत्याग्रह हुआ मोतिहारी में।